प्रेरणादायक कहानी, चतुर किसान और चालाक व्यापारी। पंजाब के एक गांव में रमेश नाम का एक चतुर और मेहनती किसान रहता था। वो अपनी फसल को हमेशा अच्छे दामों पर बेचना चाहता था। एक दिन जब उसकी गेहूं की फसल कटकर तैयार हो गई तो गांव का सबसे बड़ा व्यापारी सेठ धनीराम उसके पास आया। सेठ धनीराम गांव में फसल सस्ते दामों में खरीदने के लिए मशहूर था। वो रमेश के पास आया और बोला,
रमेश, तुम्हारी गेहूं बहुत अच्छी है, पर अभी बाजार में गेहूं की इतनी मांग नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें थोड़ा कम दाम ही दे सकता हूं।
रमेश को सेठ धनीराम की बात पर यकीन नहीं हुआ। उसने सोचा,
अभी तो फसल अभी कटी है, बाजार में मांग कैसे कम हो सकती है?
रमेश ने सेठ धनीराम से कहा,
सेठ जी, मेरी गेहूं की क्वालिटी बहुत अच्छी है, मैं इसे कम दामों में नहीं बेच सकता।
सेठ धनीराम बोला,
अच्छा, तो फिर मैं तुम्हें सलाह देता हूं कि तुम अपनी गेहूं को कुछ दिनों के लिए गोदाम में रखो। जब बाजार में गेहूं की मांग बढ़ेगी तो तुम इसे अच्छे दामों पर बेच पाओगे।
रमेश को सेठ धनीराम की बातों में कुछ गड़बड़ लगी। उसने सोचा,
अगर मैं अपनी गेहूं को गोदाम में रखूंगा तो उसका भाड़ा और नुकसान भी मुझे ही उठाना पड़ेगा।
रमेश ने सेठ धनीराम को विनम्रता से मना कर दिया। सेठ धनीराम गुस्से में वापस चला गया। उसे यकीन नहीं हुआ कि रमेश उसकी बातों में नहीं आया। दूसरे दिन सेठ धनीराम ने गांव के अन्य किसानों से भी सस्ते दामों में गेहूं खरीदने की कोशिश की, पर कोई भी किसान तैयार नहीं हुआ। रमेश ने सोचा,
अब तो मुझे अपनी गेहूं को खुद ही बेचना होगा।
उसने शहर जाने का फैसला किया। रमेश अपनी गेहूं की गाड़ी लेकर शहर गया। वहां उसने देखा कि बाजार में गेहूं की बहुत मांग है और दाम भी अच्छे हैं। रमेश ने खुशी खुशी अपने गेहूं को अच्छे दामों पर बेच दिया। उसे अच्छा मुनाफा हुआ। रमेश वापस गांव लौट आया और उसने अपनी सफलता की कहानी गांव वालों को सुनाई। गांव वालों को रमेश की चालाकी और मेहनत पर बहुत खुशी हुई। उन्होंने रमेश से सीखने का फैसला किया। अब गांव के किसान अपनी फसल को अच्छे दामों पर बेचने लगे। सेठ धनीराम को अब गांव से सस्ते दामों में फसल नहीं मिल पाती थी। इस तरह चतुर किसान रमेश ने अपनी बुद्धि और मेहनत से सेठ धनीराम की चालाकी को हरा दिया। कहानी से सीख, हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। हमें अपनी मेहनत और बुद्धि से हर मुश्किल का सामना करना चाहिए। यह कहानी हमें यह भी सिखाती है कि हमें लालची लोगों से सावधान रहना चाहिए। हमें हमेशा ईमानदारी और सच्चाई के मार्ग पर चलना चाहिए। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।
नए वीडियो के अपडेट के लिए नीचे दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें। चंदन के पौधों की बागवानी। आपको चंदन के पौधे की बागवानी करनी है जो आपको चंदन की खेती करने के बारे से लेकर उसको बेचने तक सारी जानकारी दे सके और आपको हर जगह मदद करता रहे, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं Shabla Seva संस्थान को, जो आपको चंदन के पौधों तो प्राप्त करवाएगा ही और हर समय एक सही मार्गदर्शक की तरह मौजूद रहेगा। हमारा गरीब किसान की बेटी की कहानी वाला वीडियो को एक हज़ार से अधिक लोगों ने देखा और पसंद किया है। अगर आप हमारा गरीब किसान की बेटी की कहानी वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दिया गया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। आप हमसे किसी भी प्रकार के प्रोडक्ट और कंपनी के प्रचार के लिए हमारे दिए गए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।